जहां जादतर लोगों का ये कहना है कि गंटों रियास करना चाहिए साथ साथ आठ आठ गंटों का रियास वहीं एक ये वीडियो आता है जहां टाइटल ये पड़ा हुआ है कि सिर्फ पांच मिनट सिर्फ पांच मिनट आपको रियास करना है तो ये क्या philosophy है थोड़ी सी मानसिक्ता पर ही है थोड़ा सा मनोबल बढ़ाने के लिए रियाज शुरू करने के लिए बच्चों में भी बढ़ों में भी एक motivation डालने के लिए येक विचार है जो मैंने हाल ही मैं अपने ही एक विद्यारती से सीखा तो मैंने सोचा कि उन्हें ये भी सजा किया जाए शेयर किया जाए कि क्या baby steps लेने चाहिए या लंबी-लंबी छलांगे मारनी चाहिए ऐसा कुछ ये topic आने वाला है जादा बड़ा नहीं है छोटा सा है तो पूरा सा आप देख सकते हैं आराम से और अपने friends में शेयर कर सकते हैं अपने musical buddies के साथ साथ शेयर कर सकते हैं जो संगीत सीख रहे हैं आपके साथ ठीक है तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा काम की बात मैंने गीने है काम की बात मैंने गीने है अक्सर ऐसा होता है मेरे वीडियो में जहां आप देखते होंगे कि मैं ये बता रहा हूँ ये बात मैंने किन से सीखी ये बात मैंने पिता गुरू जी से दादा गुरू जी से मेरे इंगलिश के प्रोफेसर से मेरे तबला गुरू जी से या फला किसी व्यक्ती से या फिर इवन मैं बड़े-बड़े जो कलाकार हैं, पंडित अजय चक्रवर्ती जी हैं, पंडित जश्राज जी हैं, या कौशे की चक्रवर्ती जी हैं, इन लोगों से मैं कुछ ने कुछ सीखता हूँ, इनके अलंगकार, स्टाइल्स, और मैं उन पर वीडियो बनाता हूँ, तो कई लोगों को यह चीज पसंद नहीं है, कई लोग ऐसा कहते हैं कि यार तुम तो खुद गुरू हो ना, तुम तो खुद टीचर हो, तो अपनी टेकनीक सिखाओ ना, किसी दूसरे के कांधे पर रखके बंदूख क्यों चला रहा हूँ, यानि किसी और की टेकनीक सिखा कर उनका नाम लेकर तुम व्यूज क्यों कमा रहे हो, मेरा मकसद अगर व्यूज कमाना है भी, चलो माना, तो मैं उन व्यूज में लोग कमा रहा हूँ, उन व्यूज में लोगों तक वो बात पहुँचा रहा हूँ, सरलता से, और एक exposure उनको दे रहा हूँ, जो चीज मैंने जल्दी समझ ली, because मेरी एक life journey रही है, जिसमें मैं पूर्ण तह संगीत में रहा हूँ, तो मैं कोई भी मुश्किल चीज होती है, तो मुझे थोड़ी आसानी होगी, बनिजबत किसी नए विद्यारती के समझने में, तो मैंने अगर वो चीज जल्दी समझ ली है, तो क्यों सारे teachers हैं, जिनने पिताजी ने appoint कर रखा है, अब वो जो सारे teachers हैं, वो actually हमारे students ही हैं, तो हमारे students को ही उन्होंने तयार करके वहाँ सिखवाना शुरू किया, तो उनहीं में से एक student, हाल ही मैं आपने उनकी तस्वीर देखी थी, जिनके साथ एक नया गाना आने जा रहा है बिरेन परधान जी, तो वो उडिसा से हैं, तो वो एक class में ये बात बोल रहे थे, जहां से मेरे पिताजी ने ये learning ली, बोले कि यार ये एक अच्छी चीज है, जो हमें अपने शिक्षा में जोडनी चाहिए सिखाते समय, तो वहाँ बिरेन अपनी class में क्या कर रहे थे, कि बच्चों को, चटे-चटे बच्चे हों या बड़े-बड़े लोग हों, उनको ये कहने के बजाए, कि भाया, morning vocal रियाज 3 घंटे का पूरा प्रोसेस है, सवेरे ब्रम्ब मूर्त में उठना है, और वहाँ करना है, ये ये टेक्नीक्स है, वो ये कह रहे थे, कि आपको ज़ कर रहे हैं, हम तो 3 घंटे बोल रहे हैं करने को, और दीरे-दीरे उसमें विर्धी करने की बात कर रहे हैं, और ये इंसान कह रहा है कि 5 मिनट रियाज कर लो, फिर पिता जी ने उस पर ज़रा सोचा, और जब ये चीज मुझे बताई, तो मुझे भी ये बड़ी सटीक लग काउंट किया जाये खाली, कि आज क्लास जाना है, गुरुजी के पास बैठना है, और às का लेसन करना है, उसको आज प्रैक्टिस करनी है, और ये उनको करके दे देना है, इतना सा काम है, तो बड़ा आसान लगता है, बनिस्बत कि ये, कि और ये 6 साल का डिग्री कोर्स है, या वर्ष लग जाते हैं संगीत सीखने में, तो जन्मो निकल जाते हैं, ये जैसे बड़ा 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 नाम आता है, तो हमारे मन में क्या आता है, यार ये तो हो गई नहीं, ये अपने से नहीं होगा, तो हम शुरू ही नहीं करते हैं, जैसे ही कह दिया जाए कि तीन गंटा रियाज होता है, साथ साथ आड़ गंटा रियाज होता है, तो हम डर जाते हैं, हम कहते हैं, यार इतनी तो अपनी capacity नहीं है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है, आप थोड़ा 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 करके करके करते हुए शुरू करने जाते हैं, तो पता चलता है कि आप अल just for teaching but in your life as well अपनी जिन्दगी में भी इसे उतारिए कि baby steps किसी भी बड़ा जो project है या बड़ा जो target है उसे छोटे छोटे targets में आप क्या chunks में बांट दीजिए कि आज 5 मिनिट रियाज करेंगे अब उसका एक और फाइदा उन्होंने बताये पिताजी ने स्वाभाव एकसी चीज है कि अगर कोई एक बार को रियाज पे बैठ गया है बोला कि 5 मिनिट करने है न चलो ठीक है 5 मिनिट करेंगे वो 5 के कब 15 और 15 के 20 बैठे ही बैठे हो जाएंगे पता नी चलेगा क्योंकि एक बार को आदमी अगर बैठ गया है 5 मिनिट के लिए तो फिर वो लेगा चलो करी लेते हैं आगे और कर लेते हैं तो ये एक शुरुआती दौर के लिए बट अफकॉर्स मैं ये चीज़ बता रहा हूं जो बच्चे अभी-भी रियाज करना शुरू कर रहे हैं जो अभी-भी संगी सीखना शुरू कर रहे हैं उनके लिए टेक्निक है बट अफकॉर्स उनका रियाज मैं मन कैसे लगेगा उनको दिल्चस्पी नहीं आएगी इंसेंटिव नहीं मिलता है न तब तक आदमी काम कैसे करेगा और निरंतरता से ही रिजल्ट मिलते हैं आप रियाज क्या कर रहे हैं उससे तो फर्क पड़ेगा ही कब कर रहे हैं वो भी फर्क पड़ेगा लेकिन कितने रेगुलारिटी में कर रहे हैं उसका फर्क है अगर आपने रोज नहीं किया तो शुरू में आपको असर मिलेगा ही नहीं और जैसे ही असर नहीं मिलेगा आप आगे काम करना ही नहीं चाहेंगे तो बीबी स्टेप्स छोटे छोटे सिर्फ पांच मिनट से आपको शुरू करना है और ये मैं चीज शेयर इसी लिए कर रहा हूं ताकि अपनी लाइफ में आप उता रहें कि कोई भी बड़ा टार्गेट मिल रहा है ना कि अरे यार तीन घंटे का ये प्रोसेस है तो उसे बांट लीजे या जब आप सीखते हैं सीखते वक्त आपको टार्गेट मिलाए कि ये फलाँ अलंकार ये राग ये ताल ये सब आपको तयार करना है जैसे हमारा जो सिल्वस चलता है संगीत प्रवावल्ड का वो तीन पार्ट में डिवाइड़ है मॉर्निंग वोकल रियाज करते हैं आप हार्मोनियम के और राग के और अलंकार के लेसंस लेते हैं थाट पिछ सीखते हैं और तीसरा जो पोर्शन है वो लय और ताल का है यानि तीनों से थोड़ा थोड़ा पोर्शन आपने लिया और थोड़ा थोड़ा करते हुए वो पूरा पूरा बूंद बूंद से आपने सागर बना दिया ठीक है तो ये एक प्रक्रिया है जिसको अगर आप फॉलो करते हैं तो मेरे ख्याल से आपको काफी मदद मिल जाए रियाज करने में रियाज में अपनी कपासिटी बढ़ाने में भाई शुरू में जिम करते हैं तो ऐसा थोड़ी होता है कि आज इहीं बड़ी बनाके निकलेंगे नहीं आप ठोड़ा थोड़ा करते हैं आज सिर्फ वॉम अप किया इस स्रिफ स्ट्व करी उसके बबाद आज घंटे में तबदील हो जाएगा भनक ही नहीं लेगेगी ठीक हैं तो शुक्री आई वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ऐसी कुछ न कुछ बाते में लाता रहूंगा बताता रहूंगा